Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you watching Geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ की। बात करेंगे हम क्लास ट्वेल्थ Geography Bhugol की और कंटिन्यू रखेंगे हम क्लास ट्वेल्थ Geography Bhugol की Most Important Questions की सीरीज़ को। ये जो हमारी Most Important Questions की सीरीज़ है, इसमें हम chapter wise Most Important Questions आपके साथ शेयर करते हैं। मेन फोकस आपके बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, यानी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए जो कुछ भी इस चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट होता है वो सब कुछ हम आपके साथ शेयर करते हैं। यहाँ पे हम इस सीरीज़ में थ्री टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हैं। एक तो वो क्वेश्चंस जो आपके चैप्टर के मेन थीम या मेन कंसेप्ट से रिलेटेड होता है। देखिए, कोई भी क्लास हो, चाहे वो टेंथ हो या ट्वेल्थ हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, पोल साइंस हो या जियो हो, कुछ भी हो, हर सब्जेक्ट में थर्टी परसेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं। ओके, और उन थर्टी परसेंट टॉपिक्स से रिलेटेड ही आपके एग्जाम में सेवेंटी फाइव परसेंट क्वेश्चंस होते हैं। अब जिस बच्चे को ये पता हो ना कि कौन से टॉपिक्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ईजिली बहुत कम हार्ड वर्क के साथ, वो स्मार्ट वर्क के साथ वो सेवेंटी फाइव परसेंट ईजिली स्कोर कर सकता है with in one month. Clear? तो हमने उन टॉपिक्स को यहाँ पे इंक्लूड किया। सेकंड, वो क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जाम में कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो आप जब भी देखोगे सैंपल क्वेश्चन पेपर में मिलेंगे, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर में मिलेंगे, आपके एग्जाम में भी आने वाले, लैंग्वेज थोड़ी बहुत चेंज होती है, उनको भी हमने यहाँ पे अच्छी खासी वेटेज दी है। और थर्ड टाइप के वो क्वेश्चंस जिनको आप बोलते हो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस, ओके, तो उनको भी हमने यहाँ पे इंक्लूड किया। इनकी एक फुल प्रूफ सीरीज़ है, आप इसके थ्रू रिवीजन कर सकते हो, रिवीजन सीरीज इसको कह सकते हो, और मोटे तौर पे आपको एक आइडिया लगेगा कि कौन से क्वेश्चंस, कौन से टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर हमें मेनली फोकस करना है। ओके, तो आज का हमारा चैप्टर रहेगा क्लास ट्वेल्थ Geography का। ये ओल्ड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सेवन्थ चैप्टर है, Tertiary and Quaternary Activities, यानी तृतीयक और चतुर्थक क्रियाएं। ओके, और जो हमारी न्यू एनसीईआरटी की बुक है उसके अकॉर्डिंग ये सिक्स चैप्टर रहेगा। क्लियर? Let's begin. चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस एपिसोड की, इस वीडियो की। और सबसे पहले हम बात करेंगे इस चैप्टर से related most important one marker question की। तो इसमें देखिए, फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट में, फुटकर शब्द का जो शब्द है वो किस भाषा से लिया गया? ओके, तो फुटकर शब्द है वो फ्रेंच भाषा के रिटेलर शब्द से बना है। ओके, तो ये फ्रेंच भाषा से लिया गया। सेकंड जो क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर में, वर्तमान में भारतीय अर्थव्यवस्था में जीडीपी में सर्वाधिक योगदान किस सेक्टर का है? तो ये जो हमारा टर्सरी सेक्टर है, तृतीयक सेक्टर है, उसका सबसे बड़ा योगदान है। क्लियर? उसके बाद थर्ड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन दिया गया, किसे राष्ट्र का आर्थिक बैरोमीटर कहा जाता है? ओके, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को किसी भी देश की अर्थव्यवस्था का आर्थिक बैरोमीटर कहा जाता है। ओके, उसके बाद फोर्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, ग्रामीण आवधिक बाजार, पीरियोडिक मार्केट क्या होते हैं? तो ग्रामीण क्षेत्रों में निश्चित अंतराल पर जो लगने वाले अस्थायी बाजार होते हैं ना, उसे ही हम ग्रामीण आवधिक बाजार या फिर ग्रामीण जो रूरल पीरियोडिक मार्केट कहते हैं। जैसे होता है ना, शहरों में लगता है संडे बाजार, मंडे बाजार, ट्यूसडे बाजार, इसी तरीके से गाँव में भी किसी विशेष दिन, महीने के विशेष दिन या दो महीने के बाद कुछ ऐसे बाजार लगते हैं, तो उनको ग्रामीण आवधिक बाजार कहते हैं। क्लियर, अस्थायी बाजार होते हैं ये। उसके बाद फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा इस चैप्टर में से मोस्ट इंपॉर्टेंट में वन मार्कर में, टैक्स परामर्शदाता किस वर्ग के क्रियाकलाप में आता है? तो देखिए टैक्स जो परामर्शदाता है, जो कर परामर्शदाता भी कह सकते हैं, ये चतुर्थ क्षेत्र में आएगा क्योंकि ये ज्ञान आधारित सर्विस है। सिक्स्थ क्वेश्चन रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट में, गोल्डन कॉलर जॉब्स या सवर्ण कॉलर किसे कहा जाता है? तो देखिए गोल्डन कॉलर वर्कर कौन से होते हैं? जो पंचमक क्षेत्र में लगे होते हैं, पंचमक क्षेत्र में लगे होते हैं तो उन वर्कर को बोलते हैं गोल्डन कॉलर वर्कर। जो टर्सरी सेक्टर में लगे होते हैं उनको बोलते हैं व्हाइट कॉलर वर्कर। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा सेवन्थ क्वेश्चन का देखिए, सेवन्थ क्वेश्चन है केपीओ का अर्थ क्या है, ये हमें बताना है। तो केपीओ की फुल फॉर्म रहेगी knowledge process outsourcing. Okay, knowledge process outsourcing. ज्ञान प्रक्रमण बाह्य स्रोतन क्या होता है? ओके, तो नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग का अर्थ है कि सूचना संबंधी व्यावसायिक ज्ञान, व्यावसायिक कार्य या ज्ञान आधारित प्रक्रियाएं जैसे अनुसंधान, विश्लेषण, परामर्श इत्यादि जो किसी बाहरी एजेंसी या व्यक्ति से करवाया जाता है तो उसे बोलते हैं ज्ञान प्रक्रमण बाह्य स्रोतन। यानी कि नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग क्या है, यानी ज्ञान आधारित कोई सेवा है, ठीक, ज्ञान आधारित कोई कार्य है, जब वो किसी बाहरी कंपनी या बाहरी एजेंसी या बाहरी व्यक्ति से करवाते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, केपीओ बोलेंगे, नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग। जहां देखिए कि अपने यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे रिसर्च के वर्क है जो इंडिया में हो रहे हैं, किसी फ़ोन कंपनी के हैं या फ़ोन कह सकते हैं एजेंसी के हैं, तो वो क्या है, वो केपीओ है, नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग है। क्लियर। उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन देखिए वन मार्कर में जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नाइन्थ क्वेश्चन है आंकड़ा प्रबंधन, डेटा प्रोसेसिंग क्या है, ये हमें बताना है। तो देखिए आंकड़े का, आंकड़ा प्रबंधन की बात करें तो आंकड़ा प्रबंधन का अर्थ है आंकड़ों को समझने योग्य बनाकर उपयोगी जानकारी एकत्रित करना। ओके, डेटा प्रोसेस करना क्या होता है कि डेटा को प्रोसेस करना, उनको टेबुलेशन करना, उनसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकालना। तो आंकड़ा प्रबंधन का अर्थ हुआ कि आंकड़े को समझने योग्य बनाकर उपयोगी जानकारी एकत्रित करना, जो उपयोगी जानकारी है वो प्राप्त करना, तो उसे बोलेंगे हम डेटा प्रोसेसिंग या आंकड़ा प्रबंधन। बीपीओ का फुल फॉर्म क्या है ये हमें बताना है। बीपीओ का पूरा नाम लिखिए तो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग रहेगा ये, बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा इलेवेंथ क्वेश्चन है केपीओ, ये ऊपर भी हम डिस्कस कर चुके हैं, केपीओ की फुल फॉर्म रहेगी नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग और बीपीओ रहेगा बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग।
ट्वेल्थ क्वेश्चन है हमारा वन मार्कर में, वकील और शिक्षक किस प्रकार के क्रियाकलाप के अंतर्गत आते हैं? तो ये चतुर्थक में आएंगे क्योंकि ये भी ज्ञान आधारित सेवाएं हैं। ट्वेल्थ के बाद थर्टींथ हमारा क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर में इस चैप्टर में से, विश्व के प्रमुख वैश्विक नगर कौन कौन से हैं? तो विश्व के प्रमुख जो वैश्विक नगर हैं वो है लंदन, न्यूयॉर्क और टोक्यो। ये आपके आ सकता है एमसीक्यूज में। उसके बाद फोर्टीन्थ क्वेश्चन है वन मार्कर में, नोड क्या होता है? दो या दो से अधिक मार्गों का संधिस्थल, दो या दो से अधिक मार्गों का संधिस्थल, एक उद्गम बिंदु, एक गंतव्य बिंदु या मार्ग के सहारे कोई बड़ा कस्बा नोड होता है। ओके, यानी कि नोड क्या है कि दो या दो से अधिक जो मार्ग है जहाँ पे जुड़ते हैं वो जो संधिस्थल हो गया, एक उद्गम बिंदु जहाँ से कई सारे मार्ग निकलते हैं, एक गंतव्य बिंदु जहाँ पर कई सारे मार्ग आकर के मिलते हैं, तो ऐसे जगह को हम बोलते हैं नोड। जैसे जो कस्बा हो गया ना, बड़ा सा शहर है जहाँ से चौराहे पे कोई शहर बस गया, इधर से उधर सड़कें निकल रही, वो नोड है। और दो नोडों को जोड़ने वाली जो सड़क होती है ना, उसको बोलते हैं योजक। दो नोडों को जोड़ने वाले मार्ग को हम योजक बोलते हैं। तो नोड क्या होता है यहाँ पे सिर्फ इतना पूछा गया। उसके बाद फिफ्टींथ जो क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर में मोस्ट इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में से, वो है लाल कॉलर श्रमिक किन क्रियाओं में लगे होते हैं? तो लाल कॉलर यानी कि रेड कॉलर जो श्रमिक है वो प्राथमिक क्रियाओं में लगे होते हैं। ओके, तो ये रहेंगे इस चैप्टर से related most important one marker question. Now let's move to the next segment, और इस सेगमेंट में हम बात करेंगे इस चैप्टर से related most important two and three marker question, यानी कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। तो इसमें देखिए जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक तो पूछा जा सकता है तृतीय क्रियाएं, Tertiary Activities क्या होती है, एग्जाम्पल के साथ आपको बताना है, या फिर तृतीय क्रियाकलापों को सर्विस सेक्टर क्यों कहा जाता है, सेवा क्षेत्रक भी कहा जाता है, ऐसा क्यों कहा जाता है। सेकंड क्वेश्चन जो यहाँ से बन सकता है आपके लिए इंपॉर्टेंट कि आधुनिक आर्थिक विकास में सर्विस सेक्टर के महत्व की चर्चा करनी है कि कितना इंपॉर्टेंट है, और बताना है कि इसमें रोजगार बढ़ने के कारण क्या है, कि रोजगार बढ़ते जा रहे हैं, रोजगार के अवसर, कारण क्या है। ये आपने टेंथ क्लास में भी किया है कि सर्विस सेक्टर है, तृतीयक जो क्षेत्र है वो सबसे महत्वपूर्ण होता जा रहा है, कारण बताइए क्यों हो रहा है ऐसा। थर्ड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, चिकित्सा पर्यटन, मेडिकल टूरिज्म या मेडिकल पर्यटन क्या है और यह भारत जैसे विकासशील देशों में केंद्रित क्यों है, हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। ओके, ये बताना इंपॉर्टेंट है, टू थ्री बार आपके एग्जाम में आ चुका है, ट्वाइस एंड थ्राइस। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, चतुर्थ क्रियाकलाप क्या है, इनकी विशेषताएं बताइए, कौन से होते हैं, एग्जाम्पल के साथ आपको बताना है। ऐसे ही पंचमक क्रियाकलाप क्या है, इनकी विशेषताएं बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। बाह्य स्रोतन, आउटसोर्सिंग क्या है, जब बाह्य स्रोतन का कार्य समुद्र पार के देशों की एजेंसी से करवाया जाता तब ये क्या कहलाता है, ये भी आपको बताना है। क्लियर। और अंकीय विभाजन, डिजिटल डिवाइड क्या है, ये वो क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा बार इस चैप्टर में से पूछे गए। ओके, ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से आपको आने चाहिए।
उसके बाद हम नेक्स्ट सेगमेंट में बात करेंगे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइव मार्कर क्वेश्चन। तो यहाँ से सिर्फ एक ही क्वेश्चन रहेगा जो सबसे इंपॉर्टेंट है और आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो वो रहेगा पर्यटन का विकास किन किन कारकों पर निर्भर करता है और प्रमुख पर्यटन आकर्षण कौन कौन से होते हैं। ये हमें बताना है कि टूरिस्ट अट्रैक्शन क्या क्या होते हैं जहाँ पर टूरिस्ट प्लेस डेवलप होते हैं। क्लियर? तो ये थे इस चैप्टर के most important question. I think ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अगर ये वीडियो आपको लगा कि हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, इसके साथ साथ आपके क्लास ट्वेल्थ से रिलेटेड बाकी चैप्टर्स के वीडियोज़ Most Important Questions है, जो डिटेल वीडियोज़ है वो भी पब्लिश किए गए हैं। सैम्पल क्वेश्चन पेपर, प्रैक्टिकल एग्जाम के क्वेश्चन पेपर या आपका मैप वर्क का सॉल्यूशन है, everything is available on this YouTube channel. Playlist में जाना है क्लास ट्वेल्थ Geography, वहाँ पर आपको ये सब कुछ मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.